नमस्कार, SunniceNews देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ सलोनी सरीन। IPL के 15वें सीजन की शुरुआत 26 मार्च से होने वाली है। इससे पहले BCCI ने टूर्नामेंट के कुछ नियम बदल दिए हैं। इस बदलाव में टीमों की Playing 11 से लेकर DRS तक से जुड़े नियम शामिल हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक किसी टीम में अगर कोरोना से जुड़े मामले सामने आते हैं तो उसकी Playing 11 में बदलाव किया जा सकता है। इसी के साथ आपको बता दें, भारतीय क्रिकेट टीम के सितारे श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट सीरीज में बड़ी जीत हासिल करने के बाद अब दुनिया की सबसे पॉपुलर टी ट्वेंटी लीग IPL की तैयारी में जुट चुके हैं। टूर्नामेंट का नया सीजन अलग होने वाला है क्योंकि इसमें ना सिर्फ टीमों की संख्या ज्यादा होगी बल्कि कई नियम में भी बदलाव हो रहे हैं। सबसे पहला DRS के नियम में बदलाव। इस बार के IPL में हर टीम के पास ज्यादा DRS के विकल्प दिए जाएंगे। हर पारी में मैच खेलने वाली टीम को एक की जगह पर दो DRS दिए जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि मैच के दौरान कुल चार DRS का इस वक्त प्रयोग किया जा सकता है। कैच के नियम में भी बदलाव किए गए हैं। हाल ही में एमसीसी की तरफ से कैच के नियम में बदलाव किए गए थे। इस नियम को भी IPL के इस सीजन से लागू किए जाने का फैसला किया गया है। एमसीसी के नए नियम के मुताबिक अगर कोई भी बल्लेबाज कैच आउट होता है तो उसके बदले आने वाले नए बल्लेबाज को ही स्ट्राइक लेनी होगी। पहले कैच होने से पहले अगर दोनों बल्लेबाज छोर बदल लेते हैं तो नए बल्लेबाज को नॉन स्ट्राइक पर जाने की अनुमति थी। Playing 11 को लेकर भी इस साल IPL में बदलाव किए गए हैं। अगर कोरोना की वजह से किसी टीम के पास मैच के दौरान Playing 11 तैयार करने में समस्या आती है तो मैच को किसी और दिन कराया जा सकेगा। मान लीजिए अगर तय किए गए दिन पर मैच नहीं किया जा सकता है तो इस पर फैसला तकनीकी समिति करेगी। आखिर में आता है टाई ब्रेकर मुकाबले के नियम। प्लेऑफ और फाइनल मुकाबले को लेकर टाई ब्रेक के नियम में बदलाव करने का फैसला किया गया है। अगर कोई प्लेऑफ या फाइनल मुकाबला टाई होता है और फैसला सुपर ओवर से नहीं निकल पाता है तो इसके लिए नए नियम लागू होंगे। मैच के विजेता का फैसला लीग स्टेज में जो टीम विरोधी टीम से सबसे ऊपर रहेगी वो विजेता मानी जाएगी। आपको बता दें, टूर्नामेंट का पहला मैच 26 मार्च को Chennai Super Kings versus Kolkata Knight Riders के बीच वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। अभी सिर्फ लीग मैच के वेन्यू और तारीखें सामने आई हैं। प्लेऑफ और फाइनल मैच की डेट अभी तक साफ नहीं की गई है। फाइनल मैच 29 मई को खेला जाना है। इसी के साथ आपको बता दें कि इस साल लीग स्टेज के सभी 70 मुकाबले महाराष्ट्र में खेले जाएंगे। 55 मैच मुंबई में और 15 मैच पुणे में होंगे। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में और डॉक्टर डीवाई पाटिल स्टेडियम में 20, जबकि ब्रेवानो स्टेडियम में 15 मैच खेले जाएंगे। बचे हुए 15 मुकाबले पुणे के एमसीए इंटरनेशनल स्टेडियम में होंगे। IPL की दो नई टीमें लखनऊ सुपर जायंट्स और अहमदाबाद टाइटंस 28 मार्च को आमने सामने खेलती हुई नजर आएंगी। ये मैच भी मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। अब देखना यह होगा कि इस साल का IPL कितना दिलचस्प होता है और इस साल का IPL कौन सी टीम अपने नाम करती है। तो IPL से जुड़ी हर खबर के लिए आप जुड़े रहे मेरे साथ और देखते रहिए SunniceNews. साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.